Hello everyone, my name is Raman Luthra and welcome to CA Raman Luthra classes. आज से हम Bank of India credit officer के ऊपर पढ़ाई को स्टार्ट कर रहे हैं। इस एग्जाम को हम अप्रोच कैसे करेंगे? सबसे पहले हम पढ़ाई करेंगे एक बुक में से, जो बुक है bankers handbook on credit management. ये बुक कौन इशू करता है? IIBF, Indian Institute of Banking and Finance. अगर आपको इस बुक को लेना है तो आप बुक लेके पढ़ाई कर सकते हैं मेरे साथ, नहीं तो आप मेरे लेक्चर्स को देख के अपने नोट्स खुद बना सकते हैं। हमारा पढ़ने का तरीका कैसे रहेगा, हम इस बुक को सीक्वेंस में कंप्लीट करेंगे और बुक के साथ साथ जो चैप्टर हमारा कंप्लीट होगा उस रिस्पेक्ट में आपको एमसीक्यूज दे दिए जाएंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं फर्स्ट चैप्टर को, बड़ा छोटा सा चैप्टर है, आज का लेक्चर भी बड़ा छोटा होने वाला है, जिसके अंदर हम प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग को पढ़ेंगे। इस particular principle of lending chapter 1 के एमसीक्यूज आपको मेरी app CA Raman Luthra classes application पे मिल जाएंगे और मेरे Telegram Channel पे भी मैं कुछ एमसीक्यूज को डाल दूंगा। तो आपको अगर मेरी ऐप को डाउनलोड करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। Android को आपको Android का लिंक अलग है, IOS का लिंक अलग है, और अगर आपको वेब पे चलाना है, लैपटॉप पे लेक्चर्स को देखना है तो आप उसके थ्रू भी मेरी ऐप को एक्सेस कर सकते हैं। सबका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आज का lecture principle of lending chapter 1 start करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपका काम कैसा है, आपको मोटा मोटा पता होना चाहिए कि आप Bank of India में जाके जब Credit Officer बनोगे तो आपसे वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं। ऐसा क्यों सर, आप पहले बन तो जाए ऑफिसर तब बताना, अभी क्यों बता रहे हो? आपका इंटरव्यू इस चीज पर डिपेंडेंट होने वाला है, वो आपसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं काम करने को पता होना चाहिए ना, तभी तो आप इंटरव्यू में जाके कुछ बोल पाओगे। हैं, बाहर स्टार्ट इंटरव्यू हो रही है। हाँ देखो, आपको एक ब्रांच दे दी जाएगी, एक ब्रांच या उससे ज्यादा ब्रांच आपको दे दी जाएंगी, डिपेंडिंग अपॉन उस ब्रांच के अंदर कितने एसेट्स एंड लायबिलिटीज है, मतलब कितनी लेंडिंग करता है, कितने अमाउंट की लेंडिंग करता है, कितने कस्टमर्स हैं। तो मान लो आपको एक ब्रांच मिल गई ये, और आपके पास बिजनेस आएगा उस ब्रांच के, जो भी ब्रांच में बंदे बैठेंगे। आपका काम Credit Officer हो, आपका काम लोगों से डीलिंग करने का नहीं है। जैसे ही ब्रांच के जो बंदे, अगर कोई लोन मांगने आया, कोई सोर्सिंग का काम कर रहा है, तो वो आपके पास आ जाएंगे फाइल को लेके। इस फाइल को लेके आपको दे दिया जाएगा और कहेंगे आप अप्रेजल करो, आप चेक करो, असेसमेंट करो, आप ऑफिसर हो क्रेडिटर के। तो आप इसकी चेकिंग कैसे करोगे? आप पहले इस कस्टमर, जो भी कस्टमर आया उसका बैकग्राउंड चेक करोगे, फिर आप कहोगे आपको किस टाइप का लोन चाहिए, उस लोन के हिसाब से आपके पास आपके बिजनेस में कितने पैसे हैं, डिपेंड कर सकता है ना। पहली बात तो कौन आपका बोरोवर है, इंडिविजुअल आया, कंपनी आया, फिर जो बंदा लोन लेना है वो किस टाइप का लोन लेना है। हाँ जी, आपको वर्किंग कैपिटल लोन चाहिए, आप बिजनेस करो उसके लिए लोन चाहिए, आपको टर्म लोन चाहिए, आपको हाउसिंग लोन चाहिए, कौन सा लोन चाहिए पहले आप उसकी बात करो।
अब उसको रीपे करने का आपके पास क्या मतलब माध्यम है, क्या तरीका है। अगर कोई कंपनी लोन लेने आती है आपको क्वेश्चन, क्योंकि कंपनी वाले ही आने वाले हैं, तो आप उस कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर कमेंट करोगे। आप कहोगे इस कंपनी के कैश फ्लोज अच्छे हैं या बेकार है, इस कंपनी की करंट रेशियो अच्छी है या बेकार है, मतलब ये पैसा दे पाएगी कि नहीं दे पाएगी, फ्यूचर में इसकी कोई इनकम होने वाली है, जो ये बिजनेस कर रही है, आप उसके बिजनेस पे कॉल लोगे। तो मोटा मोटी बात आपको समझ में आ रही है। आप बिजनेस के ऊपर कॉल लेने वाले हो, उसके फाइनेंशियल्स के ऊपर कॉल लेने वाले हो, उनके बैकग्राउंड के ऊपर कॉल लेने वाले हो। अगर मेहुल चौकसी आ जाएगा आपसे पैसा मांगने के लिए तो आप तो मना कर दोगे ना, चाहे वो 1 करोड़ रुपए मांगे, फिर भी आपको नहीं, नहीं आपका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, हम आपको पैसा नहीं दे रहे। ये ट्रैक रिकॉर्ड कैसे चेक करना है, एक बॉरोवर का बैकग्राउंड चेक करने से लेके उनके फाइनेंशियल चेक करने से लेके एंड में जब लोन दे रहे होते हो उसका जो डॉक्यूमेंटेशन होता है, डिसबर्समेंट करने से पहले आप डॉक्यूमेंट्स बनाओगे ना, उसके अंदर आप उसकी गारंटी ले लेते हो कि जिसने भी लोन लिया। फिर आप क्या कहते हैं, जो भी आपने अगर आपने कोई लैंड ले रखी है, कोलेटरल सिक्योरिटी ले रखी है, तो उसके ऊपर इक्विटेबल मॉर्टगेज अभी आपको बनाना है। अच्छा, ये सारे भारी भारी वर्ड आपको समझ में नहीं आ रहे, सर आप क्या बोल रहे हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा। ये सारे के सारे वर्ड आगे जाके एक एक करके आपके लेक्चर्स में कंप्लीट बताए जाएंगे। ये बैकग्राउंड चेक से लेके फाइनेंशियल के ऊपर कमेंट से लेके डॉक्यूमेंटेशन तक आपको सारी चीजें बताई जाएंगी। ठीक है जी, तो आज के लेक्चर को स्टार्ट करें। इंट्रोडक्शन पार्ट कंप्लीट हो गया। आज हम प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग को पढ़ेंगे। प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग किसके रिस्पेक्ट में, पहले इसका मतलब क्या कहते हैं, क्या क्या आपको पढ़ना है वो देख लें। हाँ जी, तो भाई अभी जो हम पढ़ने वाले हैं वो है module A, introduction and overview of credit. इसको भी मतलब टोटल 18 चैप्टर है, हम 18 के 18 चैप्टर को पढ़ेंगे, थोड़ा सा मतलब तेजी से पढ़ेंगे। ये 800 बुक की 800 पेजेस की बुक है, तो मैं आपको लाइन बाय लाइन पढ़ाऊंगा तो हम एग्जाम देंगे, बट अगले साल का, इस साल नहीं दे पाएंगे अगर हम लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे। तो मैं इस बुक को पढ़ के रखूंगा और आपको इसमें से इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा और साथ में आपका वैल्यू एडिशन एमसीक्यू की फॉर्म में मैं कर दूंगा। ठीक है जी, आप एमसीक्यू जो अटेम्प्ट करोगे तो आपके थोड़ा बहुत कवर ज्यादा हो जाएगा इसके अंदर, जो मैं पढ़ रहा हूँ साथ साथ उसका रिविजन भी हो जाएगा। तो आज का हम प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग के ऊपर डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। इस बुक में जिस सीक्वेंस से आपको दिया हुआ चैप्टर्स, हम उसी सीक्वेंस में पढ़ने वाले हैं। चलो जी, हमारा फर्स्ट चैप्टर है प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग, हम चलते हैं इसके ऊपर। अब ये प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग किसके रिस्पेक्ट में कह रहा है? जब एक बैंक लेंड करेगा, पैसा देगा, आप बैंक में पैसा डिपॉजिट करने के लिए जाते हो और कुछ लोग पैसा लोन भी लेने के लिए भी जाते हैं, तो बैंक का काम लेना और देना, लेंड करना है। डिपॉजिट्स मिलेंगे। डिपॉजिट्स क्यों करोगे आप बैंक में? आप क्यों कर रहे हो? आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट कमाना है और आप ट्रस्ट करते हो बैंक पे कि मेरा पैसा बैंक के पास सेव रहेगा। आप बैंक के ऊपर ट्रस्ट क्यों करते हो? क्योंकि बैंक के ऊपर कोई सुपरवाइज कर रहा है। कौन सुपरवाइज कर रहा है? एक पर्टिकुलर कंट्री का सेंट्रल बैंक। हमारे यहाँ पे सेंट्रल बैंक कौन है? Reserve bank of India. तो आप ट्रस्ट करते हो, ठीक है। अब बैंक जब इस पैसे को लेंड करेगा तो उस लेंड करने के अंदर क्या प्रिंसिपल इन्वॉल्व है, मोटी मोटी बात वो क्या ध्यान में रखेगा। सबसे पहली बात वो ध्यान में रखेगा कि ये पैसा जिसको हम दे रहे हैं, इस पैसे की सेफ्टी रहेगी कि नहीं रहेगी। पैसा सेफ रहना चाहिए। जो भी बोरोवर को ये पैसा दिया जा रहा है वो पैसा सेफ रखेगा, मतलब वो बोरोवर साउंड होना चाहिए। बात समझ में आती है? दूसरा प्रिंसिपल, इन सब प्रिंसिपल को भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। दूसरा प्रिंसिपल आता है लिक्विडिटी। लिक्विडिटी बैंक की भी, बैंक ने डिपॉजिट्स लिए बड़े सारे, आप लोगों से पैसा ले लिया और ये पैसे को आगे, सारे पैसे को आगे बांट देगी, तो बैंक के पास कुछ पैसा नहीं बचा। अगर आप पैसा मांगने आगे कि भाई मेरी बहन की शादी है, मेरी मतलब बेटी की शादी है, किसी भी मतलब फंक्शन है, मेरी खुद की शादी है, मेरे को पैसा चाहिए, बैंक मना कर दी कि हमारे पास पैसा ही नहीं है, तो आप क्या करोगे? तो बैंक को लिक्विडिटी भी तो मेंटेन करनी पड़ेगी ना। अगर कोई डिमांड करने आ जाए पैसे को तो हम उस पैसे को दे सके। तो बैंक को अपनी लिक्विडिटी प्लस बैंक की लिक्विडिटी किस और बंदे पे डिपेंड करती है, जिसने इसको पैसा लेंड कर रखा है। इन केस जिसको पैसा लेंड कर रखा है वही पैसा देने से मना कर दे, तो बैंक की लिक्विडिटी भी तो खतरे में आ गई ना। तो हम लिक्विडिटी किसके पर्सपेक्टिव से बात करेंगे? पहले बैंक के पर्सपेक्टिव से, कि आपको अपने असेट एंड लायबिलिटी को मैच करके चलना है, कि बैंक की भी तो लायबिलिटी है, आप जो डिपॉजिट दे रहे हो बैंक को वापस करना है आपको, तो बैंक अपने असेट और लायबिलिटी को मैनेज करके चलेगा और साथ में जिसको पैसा लेंड कर रहा है उसकी भी लिक्विडिटी को देखेगा, उसने क्या सिक्योरिटी दे रखी है। इनकेस वो पैसा देने से मना कर दे तो हमारे पास सिक्योरिटी पड़ी है, हम उस सिक्योरिटी को बेच देंगे और पैसा निकाल लेंगे। उस सिक्योरिटी की भी तो लिक्विडिटी होनी चाहिए। उसने मेरे को जमीन दे दी, जमीन बेचने में बैठे रहो भाई, 2 साल लग रहे, जमीन ही नहीं बिक रही, कोई पूछे नहीं रहा जमीन के बारे में। ऐसा तो है नहीं ना कि आप डाल दोगे यूट्यूब पे, आप डाल दोगे कहते हैं अमेज़न पर जमीन बिक जाएगी, ठीक है जी, क्या पता आगे जाके हो जाए, बट अभी नहीं होता। ठीक है, हमने लिक्विडिटी बात समझ में आती है। दूसरी तीसरी बात, लास्ट बात आती है प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग के अंदर, बैंक कोई चैरिटी नहीं कर रहा, बैंक प्रॉफिट कमाने के लिए बैठा है। आप HDFC के हर बार रिपोर्ट आती है ना, इतना मतलब प्रॉफिट कमाया, तो बैंक अपनी प्रॉफिटेबिलिटी पे भी ध्यान रखता है। प्रॉफिटेबिलिटी कैसे, उसके लिए प्रॉफिट क्या है, जब वो ज्यादा इंटरेस्ट को चार्ज करता है। पहले वो जिस पर्टिकुलर, उसको एक पर्टिकुलर फंड की कॉस्ट क्या पड़ रही है, आपसे जो पैसा ले रहा है उसकी कॉस्ट क्या है, जो आपको इंटरेस्ट दे रहा है, और साथ में और अदर एक्सपेंसेस, इतने बड़े बड़े एग्जीक्यूटिव्स को रखा हुआ है, उनको मोटी मोटी सैलरी दे रहा है, इतने बड़े बड़े ऑफिस बना रखे हैं, पूरा पूरा दिन एसी चल रहा है, तो उसकी कॉस्ट भी लगती है। वो कॉस्ट को मिला के वो बताता है कि उसको कितने पे लेंड करना है, एक पर्टिकुलर लेंडिंग एक्टिविटी को कितने रेट पे करना है। बात समझ में आती है? मोटा मोटा बात। आज का बेसिक लेक्चर कोई ज्यादा टेंशन वाला लेक्चर नहीं है, बट इसके एमसीक्यूज में आपको मजा आएगा जब आप जाके अटेम्प्ट करोगे तो। चलो जी, तो हम एक एक लाइन नहीं पढ़ेंगे, मैं इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट बात है वो ऑटोमेटिकली आपको वही पढ़ाऊंगा। चलो जी, प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग के अंदर सबसे पहली बात सेफ्टी। अच्छा, मैंने आपको जब बोल दिया कि ये पैसा सेफ रहना चाहिए, तो सेफ तो चलो ठीक है, बात समझ में आ गई, सेफ रहना चाहिए, बट उस सेफ्टी को हम चेक कैसे करेंगे? उस सेफ्टी को चेक करने के बड़े सारे तरीके होते हैं।
जैसे कि अगर कोई इंडिविजुअल बोरोवर आता है तो हम सिबिल उसका मांग लेते हैं, भाई सिबिल देख लो उसका। सिबिल क्या है? सिबिल एक कंपनी ही है, credit information bureau India limited. ये कंपनी को आरबीआई ने लाइसेंस दे रखा है कि आप लोगों की क्रेडिट इंफॉर्मेशन पे ध्यान रखो, कोई डिफॉल्ट कर रहा नहीं कर रहा। अगर आप जाके सिबिल चेक करोगे और देखो कि इस बंदे ने पहले ही डिफॉल्ट कर रखा है, पैसा लोन दे नहीं रखा, तो आपको कि मेरा पैसा सेफ नहीं है, काटा मारो। और साथ में अगर बड़ा बोरोवर है, अभी हम सिर्फ एग्जाम्पल ले रहे हैं, इन सबके बारे में आगे डिटेल में डिस्कशन होगा। एक होता है हमारा CRILC, ये क्या है? Central repository of large credit information on large credit. जो आपके 5 करोड़ से ऊपर के किसी ने लोन ले रखे हैं तो एक रिपोजिटरी बनाई जाती है आरबीआई के पास, आपको रिपोर्टिंग करनी पड़ती है, हर एक बैंक को रिपोर्टिंग करनी पड़ती है कि भाई ये इसने मेरे से लोन ले रखा है 5 करोड़ से ऊपर का, अब इस लोन की सर्विसिंग कैसी चल रही है, ये कोई पैसा देने में आनाकानी तो नहीं कर रहा या डिले तो नहीं कर रहा। कुछ दिन का डिले भी रिपोर्ट हो जाता है। अगर इसकी क्या कहते हैं <clears throat> interest देने की डेट थी 7 तारीख को आपको इंटरेस्ट देना है, बट इसने दिया 11 या 12 तारीख को, मतलब कुछ दिक्कत चल रही है। 4-5 दिन का भी डिले हुआ तो रिपोर्टिंग हो जाएगी, इसने 5 दिन से इंटरेस्ट का डिले किया, या टर्म लोन की इंस्टॉलमेंट थी इसने 5-6 दिन से डिले कर दिया। ये आ गया सिबिल और क्रेलिक। और भी बड़े सारे क्या कह रहे हैं सेफ्टी चेक होते हैं, हम डिटेल में बाद में पढ़ाई करेंगे। चलो जी, सेफ्टी में प्रिंसिपल ऑफ लेंडिंग के अंदर कि भाई पैसा सेफ रहना चाहिए बैंक का, क्योंकि भाई मेरा बैंक का फिड्यूशरी रिलेशनशिप है किसका, किसके साथ, जो भी डिपॉजिटर है, ट्रस्ट है, जो मेरे को डिपॉजिटर ने पैसा दिया ट्रस्ट के बेसिस पे देना, मेरा पैसा सेफ रहेगा। अगर मैं कह दूं मेरा लेंडर सारे पैसे नहीं कर रहे, जैसे कि बड़े सारे बैंक फेल हो गए, तो मतलब क्या हुआ, लेंडर ने पैसा देने से मना कर दिया। अब डिपॉजिटर कहेगा मैं कहाँ जाऊं, मेरा सारा का पैसा तो चला गया ना। ठीक है, तो सेफ्टी ऑफ फंड्स पहला आपका क्या कहते हैं प्रिंसिपल है। तो आप सेफ्टी को कैसे इंश्योर करोगे कि जो आपसे लोन लेके जा रहा है वो रीपे भी कर पाएगा, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी कैसी है, कि मतलब तभी तो पे करेगा ना अगर वो प्रॉफिट कमाएगा आगे जाके, और उसका कैरेक्टर पे डिपेंड करता है। ये नहीं कि वो प्रॉफिटेबल है फिर भी पैसा लेके भाग जाए, विलिंगनेस टू पे भी होना जरूरी है। ठीक है, अब आपका काम क्या है सेफ्टी के अंदर, जब आप अप्रेजल एक्सरसाइज असेसमेंट करोगे, जब आपके पास फाइल आएगा, सबसे पहला काम आपका यही चेक करना है। आप सिबिल, क्रिल्सी, ये सारा क्रिलिक चेक करोगे, अगर आपको लगा कुछ गलत है तो आप वैसे ही काटा मार दोगे। जिसने फाइल भेजी होगी उसको फोन करके बोलोगे यार कुछ तो देख ले करो, कैसी कैसी फाइल भेज देते हो मेरे पास, मजा नहीं आया। आप बताओगे कि इसका सिबिल ये है, इसने इसका लोन मार रहा है, इसने यहाँ पे पैसे नहीं दिए, हम ये लोन आगे नहीं बढ़ा रहे, फाइल को यहीं पे फेंक रहे हैं। बात समझ आती है? तो आपका काम में से सबसे पहला काम सेफ्टी का ही है। ठीक है, अब अप्रेजल is essential.
And evaluation of the past performance of the enterprise and estimation of the reasonable and correctness of the estimated future business and cash flows. अब आप एग्जिस्टिंग, जब आपने सेफ्टी चेक कर लेते हो तो आप आगे के उसके बिजनेस के ऊपर भी कॉल लेते हो कि आगे जाके भी बिजनेस कैश फ्लो जनरेट करेगा नहीं करेगा। कभी कभी कोई बिजनेस आपको समझ में आता है कि ये बिजनेस अब अच्छा परफॉर्म नहीं करने वाले या इंडस्ट्री के अंदर कोई डिफिकल्टी फेस कर रहा है, उसकी कॉल आपके ऊपर ही होती है। और जो कैश फ्लो की प्रोजेक्शंस दी जा रही है वो कितनी रीजनेबल है। अगर समझो आज एक बिजनेस है, वो कह रहा है कि आज मेरा टर्नओवर 1 करोड़ है और अगले साल मेरा टर्नओवर 6 करोड़ जाएगा, वो बोल रहा है, तो हम बोलेंगे उसका रीजन क्या है। आप ये बताओ 6 करोड़ की आप कह रहे हो आगे जाके मेरा टर्नओवर हो जाएगा, उसके बेसिस पे आप मेरे से लोन मांगने आ गए, उसका बेसिस बताओ मुझे 6 करोड़ होने के। क्या पता जेन्युइन बात हो। जेन्युइन बात कैसे हो सकती है? वो मेरे को परचेज ऑर्डर पहले ही दिखा दे, वो कहेगा देखो मेरे पास सारे के सारे ऑर्डर पड़े हैं, फॉरेन बायर बैठा हुआ है मेरे साथ, मेरे से काम करने के लिए, ये देखो परचेज ऑर्डर 6-6 करोड़ की परचेज ऑर्डर है, पूरे साल का काम मेरे पास पहले से है, तो इतना टर्नओवर तो मेरा होगा ही होगा अगर आप मेरे को कुछ पैसे दे दोगे माल को खरीदने के लिए। तो क्या पता बात सही हो। तो वो सारे के सारे इवैल्यूएशन हमारे ऊपर है। आप Credit Officer बनने वाले हो तो ये सारा काम कोई मतलब आपको हर एक पर्टिकुलर इंसान का अलग अलग बिजनेस है, हर एक पर्टिकुलर इंसान के अलग अलग फाइनेंशियल है, तो आप एक टेम्पलेट किसी पे नहीं लगा सकते। एक बंदा 6 करोड़ का क्या कहते हैं अपना 5 करोड़ का जो टर्नओवर में जंप जस्टिफाई कर पा रहा है, और यही कोई दूसरा बंदा हो जो अपने existing top line, existing revenue, अगर वो 1 करोड़ का रिवेन्यू कर रहा है, क्या पता वो नेक्स्ट ईयर 1 करोड़ के रिवेन्यू को सस्टेन ही ना कर पाए, बिजनेस ही डाउन जा रहा हो, पूरा मार्केट का वो वाला बिजनेस डाउन जा रहा हो। तो आपको हर एक जगह टेम्पलेट फिक्स नहीं होता कि हाँ जी ये टर्नओवर तो इंक्रीज होता ही होता है, तो ऐसे काम नहीं होता। ठीक है जी, हमें बात समझ आती है। ठीक है, तो दिखा हुआ ना subjective assessment, bank have access to many appraisal tools, हमारे पास बड़े सारे टूल्स होते हैं, आप कैसे असेसमेंट कर सकते हो। आपको असेसमेंट, अच्छा अब आपको लग रहा है कि ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम है, नहीं, जब आप ऑफिसर बन के जाओगे आपके ऊपर बड़े सारे लोग होंगे, आपको बताया जाएगा कि आपको कैसे काम करना है। अप्रेजल के बड़े सारे टूल्स होते हैं, जनरली आपको बता देंगे ये अगर ठीक आ रहा है मामला तो आप लोन दे दो। ठीक, in the current days environment safety of credit is measured more objectively. आज के टाइम पे हम बहुत अच्छे से चेक करते हैं than in the past when the loan was termed a fair banking risk very subjective assessment. पहले क्या होता था, ये मेरे जीजा जी हैं इनको लोन दे दो। Today credit officer make more objective and detailed assessment of the credit risk. आज हम ध्यान से देखते हैं, हाँ सारी बातों पे मतलब कमेंट्स किए जाते हैं कि अगर आपको लोन देना तो उसके पीछे पूरा रैशनल अच्छा सा बना होना चाहिए। दे यूज टूल्स लाइक, ये सारी की सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके इंटरव्यू एंड एग्जाम के पर्सपेक्टिव से cash flow analysis, net present value, break even analysis. Break even मतलब किस पॉइंट पे एक पर्टिकुलर बिजनेस प्रॉफिट में टर्न कर जाता है। Discounted cash flow, sensitivity analysis most important. Sensitivity analysis क्या कहता है कि अगर आपका बिजनेस में कुछ चेंज आया, अगर आप मान के चलो अगर आपकी सेल्स 5% से कम हो गई या आपका कुछ प्रॉफिट 2% से कम हो गया, तो टोटल इंपैक्ट कितना आएगा बिजनेस पे। अगर आपकी सेल 5% से घट जाती है तो आपके प्रॉफिट पे क्या इंपैक्ट आएगा, कैश फ्लोज पे क्या इंपैक्ट आएगा, ये सेंसिटिविटी एनालिसिस बोलते हैं। अलग अलग चीजों पे सेंसिटिविटी एनालिसिस किया जाता है। अल्टमैन जेड स्कोर, ये एक स्कोर थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, इंडियन बैंक में कहीं पे यूज होता है या नहीं होता मेरे को इसके बारे में नॉलेज नहीं है, क्योंकि जिन जिन बैंक में मैंने काम किया वहां पे ये अल्टमैन जेड स्कोर के कोई मतलब आपका क्या कहते हैं वहां पे ज्यादा बात नहीं होती इसके बारे में, बट आपकी बुक में दे रखा है तो इसका कैलकुलेशन का फॉर्मूला हम एक बार देखेंगे, ठीक है। क्रेडिट ग्रेडिंग ऑफ बोरोवर, कि भाई अपना बोरोवर का अगर क्रेडिट ग्रेड कर रखा है, आपने ग्रेडिंग बना रखी है और रेटिंग्स भी अगर हो रखी है तो उसको आप ध्यान रखोगे। सेफ्टी है, आपकी रेटिंग कभी कभी रिक्वायरमेंट होती है। अगर आपकी कोई कंपनी बड़ी है, उसने कमर्शियल पेपर इश्यू कर रखे हैं, तो मतलब उसने रेटिंग करा रखी होगी। आरबीआई की रिक्वायरमेंट है कि आपको रेटिंग करवानी है तब जाके आप कमर्शियल पेपर को इश्यू कर सकते हो। और अगर रेटिंग हो रखी है और एज अ बैंक आपके पास वो लोन मांगने आ गया, तो आप उस रेटिंग को देखोगे ना, क्रेडिट रेटिंग ने भी तो कुछ सोच समझ के रेटिंग दी होगी, तो आप उस रेटिंग को भी रेफर करोगे, उस रेटिंग में क्या कॉमेंट्स है आप उसको भी देखोगे, अपने प्रपोजल में वो डालोगे, ठीक है। लिक्विडिटी ऑफ बैंक के अंदर क्या आता है कि बैंक को लिक्विडिटी अपनी मेंटेन करके चलनी है, साथ में कस्टमर की भी लिक्विडिटी पढ़नी देखनी है। चलो हम पढ़ते हैं। चलो इन्होंने एग्जांपल दे रखा है, if the bank deploys, ये एक scenario, if the bank deploys these fund, जो उसको फंड मिले डिपॉजिट करवाए गए, in a term loan repayable over 5 year, bank को जितने पैसे मिले और बैंक 5-5 साल का लोन बांटे जा रहे हैं, ठीक है, with a moratorium of 1 year. Moratorium मतलब एक साल के बाद रीपेमेंट स्टार्ट करना, पैसा आप रखो, मतलब 5 साल का लोन है प्लस 1 साल का मोराटोरियम, 6 साल बाद पैसे दे देना। What will it have, मतलब इसके अंदर क्या लिखा है, will it have the liquidity to repay current deposit. इन्होंने पूछा आपसे अगर टर्म लोन बांटते रहेंगे 5-5 साल के और 1 साल का मोराटोरियम भी दे दिया, 6 साल बाद पैसा मिलने वाला है, तो क्या बैंक के पास लिक्विडिटी रहेगी? नहीं। क्वेश्चन में समझ में आ रहा है कि वो ऐसी पूछना चाहते हैं कि आप बोलो कि नहीं। अगर इनके करंट डिपॉजिट्स कोई मांगने आ गया और बैंक ने सारे मोटे मोटे मतलब लंबे लंबे टेनोर के लोन बांट रखे हैं, तो ये करंट डिपॉजिट्स को पैसा वापस कैसे करेंगे? समझ में आती है बात? ठीक है, पढ़ते हैं और आगे और आगे पढ़ते हैं, ठीक है।
अब इसका मतलब क्या है, इस पर्टिकुलर लिक्विडिटी से बोला जाता है कि अलग अलग मैच्योरिटीज के आपके पास लोन होना चाहिए बैंक के पास। जरूरी नहीं आप सारे 5-5 साल के लोन दो, आप कुछ करंट 1 साल का, 6 महीने का, वर्किंग कैपिटल का लोन वापस आप दे दो, ऐसा आपके पास होना चाहिए। और आपके पास लिक्विडिटी मेंटेन होनी चाहिए, कुछ आपके पास कैश लिक्विड असेट्स होने चाहिए उन लाइबिलिटीज के रिस्पेक्ट में जो भी लाइबिलिटीज आपके पास है। लाइबिलिटीज कौन सी, तो डिपॉजिट का पैसा है, ठीक है जी। और साथ में ये आपके कस्टमर्स, मतलब जिन्होंने आपने लेंड कर रखा है पैसा, उनकी लिक्विडिटी के ऊपर भी कमेंट करता है कि उनके पास कौन सी सिक्योरिटी, उन्होंने कौन सी, अगर वो डिफॉल्ट करते हैं तो क्या जो बैंक है वो पैसे को निकाल सकेगा। प्राइमरी सिक्योरिटी और कोलेटरल सिक्योरिटी की लिक्विडिटी पे भी कमेंट किया जाता है, ठीक है जी। एक है एसेट लायबिलिटी मैनेजमेंट, ये आरबीआई का सिस्टम है, इसके रिस्पेक्ट में हम आगे इसका एक सर्कुलर गाइडलाइंस है उसको थोड़ा सा पढ़ लेंगे। एसेट लायबिलिटी मैनेजमेंट में कंपनी, एक पर्टिकुलर बैंक की लिक्विडिटी के ऊपर चर्चा की जाती है, बताया जाता है कि आपको एसेट लायबिलिटी में कोई मिसमैच नहीं होना चाहिए, आपके एसेट्स कम है लायबिलिटी ज्यादा है तो आप पेमेंट कैसे करोगे, तो एसेट लायबिलिटी को आपको मैच करके चलना है, ठीक है। प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ बैंक, आपके बैंक के अंदर आपका जो कमाई है वो क्या है, जो आपके कॉस्ट ऑफ फंड है और आप उसको कितना ज्यादा अमाउंट पे लेंड कर रहे हो। जो कॉस्ट ऑफ फंड है वो पहले बेस रेट से निकाला जाता था, जो कि अब चेंज होके MCLR, marginal cost of fund based lending rate. अब आप MCLR के थ्रू इस पैसे को लेंड करते हो। इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, उसमें आपको MCLR कैसे कंप्यूट होता है मैं आपको वो भी निकाल के दिखा सकता हूँ, बट वो बहुत ही मतलब बड़ा आपके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा, तो आपसे एक्सपेक्ट नहीं करते कि MCLR की कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए, बट आपको पता होना चाहिए कि जो भी आगे एडवांसेस दिए जाते हैं आज के टाइम पे वो MCLR के रेफरेंस पे दिए जाते हैं। ये कॉस्ट एक तरह के बैंक के लिए, और इसके ऊपर कुछ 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 पैसा ऐड करके जो बैंक कमाएगी ना, MCLR पे थोड़ा दे देगी, ये तो हमारे बैंक के लिए कॉस्ट है, प्लस 1%, 2%, कितना भी परसेंट, डिपेंडिंग अपॉन कि जिसको आप लोन दे रहे हो वो कितना रिस्की लोन है। अगर वो कम रिस्की है तो आप कहोगे तो 0.5% या 1% में ले जा। अगर वो रिस्की लोन है, वो बोरोवर थोड़ा सा हिला हुआ है, बट आप कह रहे हो चलो इसको दे देता लोन, तो आपने कहा MCLR plus 2% पे देके हम देखो 3% पे देंगे, 4% पे देंगे, डिपेंड कर सकता है, ठीक है जी। तो marginal cost of fund based lending rate. अब ये फंड बेस्ड बीच में क्या आ गया, कुछ लोन आपके फंड बेस्ड मतलब बैंक का पैसा बाहर जा रहा है, और किसी टाइप की फैसिलिटीज होती है क्रेडिट फैसिलिटीज जिसमें बैंक का पैसा नहीं जा रहा, उसको नॉन फंड, कोई फंड नहीं जा रहा। ये कौन सी फैसिलिटी है जो बैंक का पैसा ही नहीं जा रहा, ऐसी मतलब फैसिलिटीज होती है। बैंक ने गारंटी दे दी, बैंक का कोई पैसा तो नहीं गया, बैंक ने गारंटी दे दी कि आप इससे बिजनेस करो, अगर कोई दिक्कत होगी तो हम पैसा दे देंगे। बैंक कह रहा है, बैंक गारंटी देता है। लेटर ऑफ क्रेडिट, हम बड़े सबको फेमस अभी वो स्कैम पता है कि जो भी किसका स्कैम हुआ था, नीरव मोदी का स्कैम हुआ था, उसके अंदर बड़ी सारी एलसीज खोली गई थी, उसमें बैंक का कोई फंड नहीं जाता, बट बैंक एक लेटर दे के आ जाता है कि आप मेरी वाली पार्टी को क्रेडिट पे माल दे दो, अगर ये डिफॉल्ट करेगा तब हम आपको पैसा देंगे। तो इसके अंदर इमीडिएटली फंड नहीं जाता, इसलिए इसको नॉन फंड क्या कहते हैं, क्रेडिट फैसिलिटी बोलते हैं। अगर डिफॉल्ट करेगा बॉरोअर तब जाके ये वाला क्या कहते हैं एलसीज के ऊपर क्लेम्स आते हैं, फिर बैंक को पे करना पड़ता है। अब ये वाली फैसिलिटीज को देने के लिए बैंक भी अपने आप को क्या कहते हैं सिक्योर करके चलता है, वो कोलेटरल सिक्योरिटीज रखवाता है, मतलब कुछ ना कुछ सिक्योरिटी, ऐसे फ्री में नहीं एलसीज खुल जाती, कोई ना कोई सिक्योरिटी प्रॉपर असेसमेंट किए जाते हैं, तभी ये वाली फैसिलिटीज को सैंक्शन किया जाता है। बात समझ में आती है? मैं आपको एकदम डिटेल में लेके नहीं आ रहा कि आपका कैसे स्कैम हुआ था, ठीक है। हम एमसीएलआर की बात करेंगे, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहले बेस रेट यूज होता था फंड्स को लेंड करने के लिए, बट अब MCLR marginal cost of fund based lending rate use होता है। अब ये अलग अलग दिन का मतलब आपका एमसीएलआर निकलता है, ओवरनाइट निकलता है एमसीएलआर क्या है, 1 मंथ का एमसीएलआर कितना है, 3 मंथ्स का एमसीएलआर कितना है, 6 मंथ्स का और 1 ईयर का। ये आरबीआई ने बोला है कि हर एक बैंक को अपना एमसीएलआर निकालना है और अपनी वेबसाइट पे पब्लिश करना है। आप जाके चेक कर लो, आपको overnight 1 month, 3 month, 6 month, 1 year ये वाले एमसीएलआर के रेट तो मिलेंगे ही मिलेंगे। और इसके अलावा अगर आपको एमसीएलआर निकालना है 2 इयर्स इससे ज्यादा साल का, तो आप वो भी निकाल सकते हो। तो आरबीआई ने आपको क्या कहते हैं वो छूट दिया है बैंक्स को। तो आप अभी जाके चेक करो, एमसीएलआर के बारे में पढ़ो और साथ में ये वाले इस साल के इस महीने के आपको एमसीएलआर मिलते नहीं मिलते, ठीक है जी। A customer with high credit rating, इसका क्या मतलब है? एक कस्टमर जो क्रेडिट में ऊपर, मतलब उसकी रेटिंग अच्छी है, मतलब वो डिफॉल्ट करने के चांसेस कम है, लो रिस्क है, हम उसको थोड़ा सस्ता लोन दे देंगे, तू हमारे से लोन ले ले यार, तो मतलब तेरा पैसा डूबने नहीं वाला, तो तू तुमसे सस्ते में ले ले। तो इसके अंदर क्या लिखा है, a customer with high credit rating that is low risk is charge with lower rate of interest. आपको ये लॉजिक समझ में आना चाहिए, वो कस्टमर लो रिस्क है, उसका पैसा डूबने का चांस नहीं है, तभी हमने उसको सस्ते में दे दिया। और यही अगर क्या कहते हैं एक बंदा हाई रिस्क वाला होता, क्या पता पैसा डूब जाए, तो हम कहेंगे यार इसको अगर मैं लोन देने वाला हूँ, आप समझो ना, अगर आप इक्विटीज में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप कहते हो ना आपको ज्यादा रिटर्न मिलना चाहिए, हाई रिस्क है तो मेरे को ज्यादा रिटर्न मिलना चाहिए। सेम बैंक के केस में अगर कोई कस्टमर आता है और कस्टमर डिफॉल्ट करने के चांसेस हैं उसके, मतलब थोड़ा सा रिस्की उसके लिए बैंक के लिए, तो वो ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करेगा, ठीक है। And one with low credit rating, जिसकी क्रेडिट रेटिंग खराब है, जो मतलब बुरे हाल है, हाई रिस्क है, उससे हम high risk high rate of interest charge करेंगे। बात समझ आती है?
ठीक है। पर्पस ऑफ अ लोन आपको पता होना चाहिए। बैंक जब भी लोन देता है, कोई इलीगल एक्टिविटी के लिए लोन दे दे कि भाई हमें क्या कहते हैं ड्रग्स ड्रग्स लेना है, उसका बिजनेस करना है, तो हमें 5-6 करोड़ रुपए दे दो, तो बैंक दे देगा आपको लोन? नहीं। तो पर्पस ऑफ लोन पता होना जरूरी है। आप स्पेक्यूलेटिव एक्टिविटी, अगर शेयर मार्केट के अंदर आपको मेरे को जुआ खेलना है उसके लिए लोन दे दो, तो उसके लिए लोन नहीं मिलता, ठीक है जी। तो पर्पस ऑफ अ लोन आपको पता होना जरूरी है। एक आया डाइवर्सिफिकेशन ऑफ रिस्क। रिस्क को डाइवर्सिफाई आप कैसे करोगे एज अ बैंक? आप अलग अलग रीजन में, अलग अलग इंडस्ट्री। मैं आपको इसका एग्जांपल देता हूँ। मैं जिस बैंक में था तो एक पर्टिकुलर ईयर में हमारा स्टील इंडस्ट्री के अंदर स्टील के ऊपर एक्सपोजर बहुत ज्यादा हो गया था। तो हमने कहा इस पर्टिकुलर एक्सपोजर को हमें अब रोकना है कि हम स्टील वालों को और पैसा नहीं देंगे। इन केस स्टील की इंडस्ट्री डाउन जाती है तो एक बैंक का मतलब अगर स्टील के सारे कस्टमर्स डिफॉल्ट करने लग जाए तो बैंक भी तो दिक्कत में आ जाएगा ना कि हमारा पैसा सारा अटक गया। तो उस पर्टिकुलर ईयर में स्टील का एक्सपोजर बहुत ज्यादा हो गया था, तो हमारे पास क्या कहते हैं ऊपर से ऑर्डर आ गए थे कि अब से कोई भी स्टील वाला कस्टमर आने वाला है आप उसको लोन सैंक्शन नहीं करोगे। तो ये डाइवर्सिफिकेशन ऑफ रिस्क ही है। आप अलग अलग कस्टमर्स को लोन दोगे, एक ही कस्टमर को सारा लोन नहीं देना ना, आपको अलग अलग कस्टमर, एक ह्यूज कस्टमर बेस होना चाहिए, अलग अलग इंडस्ट्रीज में वो काम करना चाहिए, अलग अलग रीजन में वो काम करना चाहिए, और हो सके तो अलग अलग कंट्रीज में डाइवर्सिफाई कर दो। आज के दिन में अगर आप बात करो, अगर किसी फॉरेन बैंक ने किसी को यूक्रेन में लोन दे रखा है, यूक्रेन में उसने पूरे यूक्रेन में बांट दिया लोन, सारे के सारे डिफॉल्ट करोगे ना आज के टाइम पे, तो हो सके तो जितना डाइवर्सिफाई हो सके उतने रिस्क को आपको डाइवर्सिफाई करना है एज अ बैंकर। बात समझ आती है? तो मोटा मोटा फर्स्ट चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है। आज बहुत छोटा सा लेक्चर था। इसके MCQ आपको मेरे Telegram Channel और मेरी एप्लीकेशन CA Raman Luthra classes पे मिल जाएंगे। कल हम मिलेंगे सेकंड चैप्टर के साथ। सेकंड चैप्टर को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, वो क्रेडिट पॉलिसीज के ऊपर है, तो उसके दो लेक्चर आएंगे। तो आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करते हैं। Bye bye.